हेलो नमस्कार, आप देख रहे हैं WORLD REPORT। इस वक्त की बड़ी खबर के साथ जुड़ रहे हैं जितने भी सांख्यिकी स्वयंसेवक हैं उन सभी को लेकर बड़ी खबर है। सबसे पहले आप तमाम सांख्यिकी स्वयंसेवकों को बता दें कि आप लोग इस पत्र को ध्यान से देखिए, जिस पत्र में स्पष्ट रूप से लिखा हुआ है कि जितने भी सांख्यिकी स्वयंसेवक हैं उसमें से बारह हजार सांख्यिकी स्वयंसेवकों का पैनल रिसॉल्व करने को लेकर के तेरह दस दो हजार तेईस को मुख्यमंत्री सचिवालय से एक पत्र जारी होता है, लेकिन अभी तक कोई विभागीय स्तर से इस पर कोई संज्ञान नहीं लिया गया है और ना ही मुख्यमंत्री महोदय इस पर संज्ञान लिए हैं, जबकि इस पत्र को लागू हुए जो है कम से कम बहुत दिनों हो गए हैं, फिर भी जो है मुख्यमंत्री महोदय इस पर संज्ञान नहीं लिए हैं, जबकि ये पत्र मुख्यमंत्री सचिवालय से निकला है। हमारे साथ जुड़ रहे हैं एक व्यक्ति हैं जो लगातार सांख्यिकी स्वयंसेवकों का अपडेट रखते हैं और उनसे तमाम जानकारी लेंगे आप लोगों को लेकर के, क्योंकि आप लोग जो हैं लगातार अपने ज्वाइनिंग को लेकर के निराश हैं, लेकिन आपको बता दें कि आप लोग की ज्वाइनिंग होगी और जल्द ही होगी। हेलो,
जी।
हाँ, तो बताइए कि ये पत्र जो तेरह दस दो हजार तेईस को पत्र मुख्यमंत्री सचिवालय से निकला, अभी तक ना ही उस पर विभागीय स्तर से कोई जांच या फिर विभागीय स्तर से कोई एक्शन नहीं लिया गया है और ना ही मुख्यमंत्री सचिवालय से जो इस पत्र को जारी किए थे ना ही वो लिए हैं इस बात को संज्ञान में।
जी।
इसका क्या वजह है?
सर, ये पत्र जो है मुख्यमंत्री सचिवालय से 13 अक्टूबर 2023 को जारी किया गया था।
हम्म।
और उस समय हम लोग को लगा था कि जब सरकार हम लोग को जो है रोजगार देगी, लेकिन उसके बाद से इस पत्र पे आज तक कोई संज्ञान नहीं लिया गया,
हम्म। हम्म। तो इस इसको लेकर के आप लोग गए थे विभाग में फिर से, या फिर आप गए थे मुख्यमंत्री सचिवालय में जो आप इस पत्र को जारी किए, तो फिर विभाग क्यों नहीं इस पत्र को एक्सेप्ट कर रहा है?
जिसके लिए हम लोग
और इसके माध्यम से अगर बारह हजार सांख्यिकी स्वयंसेवकों का ही अगर क्या कहते हैं पैनल रिसॉल्व करके उन सभी का ज्वाइनिंग करवाया जाए, तो इसको लेकर के विभाग क्या बोल रही है?
इसके लिए सर हमारे कुछ साथी लोग जो सीनियर्स लोग हैं वो गए थे, लेकिन सचिवालय से या सामान्य प्रशासन या कोई भी ऐसा डिपार्टमेंट कार्यालय में जाने के बाद ऐसा कुछ बताया नहीं जा रहा है हम लोग के बारे में जो इसका क्या होगा। हम लोग का, हम लोग के ऊपर जो है अगर
तो इसका मतलब तो यही हुआ कि मुख्यमंत्री सचिवालय से पत्र निकलता है उसका कोई मोल नहीं है, उसका कोई वैल्यू नहीं है।
ऐसा ही माना जाए सर, अगर मुख्यमंत्री सचिवालय द्वारा डायरेक्ट एसीएस साहब और प्रिंसिपल सेक्रेटरी सब को आदेश दे दिया गया है, उसके बाद भी आज तक कोई संज्ञान नहीं लिया गया।
तो कहीं ना कहीं ये इससे तो क्या कहते हैं सुशासन की तो बहुत बड़ी मतलब बू आ रही है कि कहीं ना कहीं आपकी सरकार है और आपके मुख्यमंत्री सचिवालय से जब पत्र जारी होता है और आप उस पर संज्ञान नहीं लेते हैं, तो कहीं ना कहीं ये तो झूठी मतलब तसल्ली हो गई, झूठी आप लोग ये जो है मुख्यमंत्री सचिवालय का पत्र पत्र, पत्र खेल रहे हैं आप लोग, यही हुआ इसका मतलब।
जी जी एकदम एकदम।
और आपको बता दें कि आप लोग गणना करते थे, अभी आंगनवाड़ी सेविका महिला कर्मचारियों से सरकार ओवर टाइम काम करवा करके गणना करवा रही है, लेकिन जो आप लोग इतने अच्छे से कर रहे थे, जो कि हम बता दें एक साधारण व्यक्ति इस गणना को नहीं कर सकता है, इसीलिए क्योंकि इसमें भी वेल एजुकेटेड होना बहुत ही जरूरी है। स्टैटिक्स के मामले हैं तो उसमें वेल एजुकेटेड होना बहुत ही जरूरी है। इसीलिए बिहार का जो सर्वे है अभी गलत और ऐसे ही जब जो भी जनगणना आ रही है अभी गलत साबित इसीलिए हो रही है क्योंकि सरकार सही जिनको करना चाहिए उनसे नहीं करवा रही है, इसका यही वजह है।
जी सर, आए दिन जो है, आए दिन जाति जनगणना पर भी काफी सवाल उठाया गया।
सवाल उठा था, हाँ बिल्कुल उठा था।
और हम लोग को, हम लोग जब पात्रता परीक्षा उत्तीर्ण हुए थे तो पदाधिकारियों के द्वारा ब्लॉक और जिला में हम लोग को प्रशिक्षित किया गया था कि गणना का जो कोडिंग भाषा है वो हम लोग सिर्फ हम लोग जानते हैं।
और उस समय में आप लोग के कितने जो है पारिश्रमिक मानदेय मिल रहे थे?
उस समय हम लोग को पेपर पेपर के माध्यम से, प्रिंट मीडिया के माध्यम से जो आया था उसमें पाँच हजार पाँच हजार रुपये मानदेय के हिसाब से हम लोग को प्रतिमाह तय किया गया था।
पांच हजार रुपये आप लोग को मिल रहा था?
जी नहीं, वही मानदेय और काम देना बंद कर दिए। उसके बाद में हम लोग जो है मान लीजिए धरना प्रदर्शन या
आप बताइए कि उस समय में पांच हजार रुपये सरकार दे रही थी इनको, और पांच हजार रुपये भी और अभी के समय में इनको क्या कहते हैं सरकार रख करके और काम करवाएगी, सरकार से वो भी नहीं होता है। मुख्यमंत्री सचिवालय से पत्र जारी कर दिए और उस समय में पाँच हजार रुपया दे रहे थे, जो कि बहुत ज़्यादा रुपया नहीं था। और अभी के समय में इन लोगों को बेरोजगार पाँच हजार रुपया भी सरकार के पास नहीं है, जिसके लिए जो है आर्थिक गणना या फिर जो भी है वो सारे कुछ अच्छे तरीके से हो पाए। इसीलिए तो बिहार पर सवाल उठता है कि कहीं ना कहीं जो जो भी जनगणना है या फिर जो भी गणना करती है सरकार, वो कहीं ना कहीं रेशियो से ऊपर नीचे हो जा रही है। तो इसका तो यही कारण है कि कहीं ना कहीं सही व्यक्ति से सरकार नहीं करवा रही है और कहीं ना कहीं इसीलिए जो है विभागीय स्तर से झोलझाल हो रही है। है एक तरफ मुख्यमंत्री सचिवालय से पत्र जारी होती है, अगर मान के चलिए बारह हजार का पैनल ही रिसॉल्व करके और सरकार उन सभी को अगर नियुक्ति दे देती तो और जो बचे हुए सांख्यिकी स्वयंसेवक हैं उन सभी को भी आस जगता कि कहीं ना कहीं हम लोगों की भी हो गया। हाँ, धीरे धीरे करके जैसे जैसे विभाग से रिक्वायरमेंट जा रही है तो हम लोगों को भी जो है कहीं ना कहीं मिलेगा नियुक्ति। हाँ, लगातार इस आस में कितना दिन तक वो लोग बेरोजगार होकर के बैठे रहेंगे? सरकार से बड़ा सवाल यही है। और सरकार से यह भी सवाल है कि आप मुख्यमंत्री सचिवालय से जब पत्र, बहुत बड़ी बात हो जाती है, मुख्यमंत्री सचिवालय ऐसे ही नहीं होता है, उसमें बड़े बड़े जितने भी प्रधान सचिव बैठे हुए रहते हैं उन सभी के द्वारा जब इस पत्र को जारी किया गया, विभागों से जो है क्या कहते हैं रिक्तियां भेजी गई है, इसके बाद भी सरकार संज्ञान में नहीं ले रही है। इसका मतलब क्या है कि जो सरकार बिहार में बेरोजगारी की बात करती है और एक तरफ जो है बेरोजगार लोगों की क्या कहते हैं मजाक उड़ा रही है सरकार है, इसका मतलब तो यही हुआ क्या?
सर, हम लोग को नीतीश कुमार और उनके कामों पे हम लोग को पूरा भरोसा, हम लोग आज भी यही सोच रहे हैं जो मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी हम लोग का कल्याण करेंगे। लेकिन
आप लोगों को ये सरकार से बहुत मतलब उम्मीद है कि लगातार वो हम हमारी अगर भला करेंगे तो वही करेंगे।
हम लोग का बहाली भी नीतीश कुमार और उस समय जो है दो हज़ार बारह तेरह में जो बहाल बहाली हुआ था उस समय भी नीतीश बाबू का ही सरकार
सरकार था, हाँ बिल्कुल था।
लेकिन उस समय हम लोग को जो पाँच हज़ार रुपये मानदेय तय किया गया था वो पेपर के माध्यम से आधिकारिक पुष्टि किया गया था, वो मानदेय भी उस समय जिस समय हम लोग
सरकार दे करके भी काम नहीं करवाई आप लोगों से।
ना ना ही काम करवाई और ना ही मानदेय दिया गया। हम लोग को यही सवाल करना है, जब हम लोग का बहाली को रद्द करना था तो इतना परीक्षा हम लोग
क्यों लिया? सही बात है, क्यों परीक्षा सरकार ली और जनगणना के लिए क्यों एक विभाग को चुनी जिसमें सांख्यिकी स्वयंसेवकों को रखा गया कि सिर्फ ये जनगणना का कार्य को करेंगे। सभी प्रकार के जनगणना में आप लोगों को सरकार इसलिए एक नया विभाग का जो क्या कहते हैं बना करके और उसमें आप लोगों का समायोजन करके और सरकार चाहे कि तमाम जो गणना है वो अच्छे तरीके से हो और अच्छे तरीके से पब्लिकली हो, जिससे कहीं ना कहीं अच्छा संदेश जाए जो हाँ जो भी बिहार का गणना है वो परफेक्ट है, सही है। इसके लिए आप लोगों को चयनित किया गया था, लेकिन सरकार उस पर खरी नहीं उतरी।
जी जी एक्चुअल खरी नहीं उतरी और हम लोग को एकाएक जैसे हम लोग आर्थिक गणना करके जब हम लोग को पैसा दिया गया उसके बाद से सरकार को हमारे मुख्यमंत्री महोदय को केंद्र से इसका जो है काम करने की जो हम लोग को सही रिपोर्ट था उसके लिए उनको जो है सम्मान भी किया गया।
और
हम लोग हम लोग जो गणना करके दिए थे आर्थिक गणना, इसके लिए नीतीश कुमार जी को केंद्र से सम्मान भी दिया गया जो नहीं आप
हाँ हाँ कि एकदम परफेक्ट। हाँ यही बात है कि बिहार के जितने भी सांख्यिकी स्वयंसेवक थे और वो आप लोगों ने जो गणना करके दिया सरकार को, बिहार सरकार को, उसके लिए केंद्र से उनको सम्मान मिला, इसीलिए क्योंकि जो परफेक्ट गणना था वो हुआ। केंद्र भी करवाया होगा अपने तरफ से, वो परफेक्ट मैच हुआ, इसीलिए उनको सम्मान मिला होगा। और उसी सम्मान को वो ऐसे ध्वस्त कर दिए और उसी आग के अथी में क्या कहते हैं आप लोगों को भी सरकार बैठा करके रखी हुई है। और सरकार आप लोगों को कहीं ना कहीं जो विभागीय स्तर से आप लोगों की रिक्तियां भी जा चुकी है। हम आपको बता दें कि विभागीय स्तर से सामान्य प्रशासन विभाग को भी रिक्तियां गई थी, लेकिन उस पर भी कोई संज्ञान नहीं ले रहे हैं। तो ये कहीं ना कहीं जो है सरकार की नाकामी बहुत बड़ी सामने आ रही है। लेकिन सरकार से बड़ा सवाल यही है कि आप जब मुख्यमंत्री सचिवालय से पत्र जारी किए तो उस पर संज्ञान आपको लेना चाहिए था, नहीं तो ये झूठी और मजाक एकदम से हो जा हो जा रहा है। मुख्यमंत्री सचिवालय इधर उधर तो नहीं है ना, मुख्यमंत्री सचिवालय के तरफ से कोई पत्र जारी होता है उस पर संज्ञान लेना ये विभागीय स्तर से काम है कि नहीं है, ये आप हमें बताइए। हाँ विभागीय स्तर से काम है, लगातार इसके लिए हम भी अपना कोशिश कर रहे हैं। और आपको बता दें कि जितने भी सांख्यिकी स्वयंसेवक है, ठीक है, आपका बहुत बहुत धन्यवाद हमारे साथ जुड़ने के लिए।
तो जितने भी हैं सांख्यिकी स्वयंसेवक, अगर आपके भी मन में कोई सवाल है या फिर कुछ है तो आप हमें इंस्टाग्राम पर जरूर हमसे जुड़े, ताकि आपकी आवाज़ को हम ला सके चैनल के माध्यम से, ताकि आप सरकार से सवाल कर सके। और सरकार से लगातार हम भी सवाल अपने माध्यम से कर रहे हैं कि जब मुख्यमंत्री सचिवालय से पत्र जारी हुआ तो वह पत्र का क्या क्या वैल्यू है उस पत्र का। तो तमाम जानकारी के साथ फिर से जुड़ेंगे, तब तक के लिए देखते रहिए WORLD REPORT।